Hello everyone, welcome to Techno Teachers. आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किस तरह से ट्रांसफ़र हो गए टीचर को Detached और इम्पोर्ट किया जाता है। आप सबसे पहले यु-डाइस प्लस की वेबसाइट पर आ जाएंगे और यहाँ पर लॉगिन फॉर ऑल मॉड्यूल्स पर क्लिक कर लेंगे। चूँकि हमें पता है कि यु-डाइस प्लस में profile and facility, teacher module और स्टूडेंट मॉड्यूल, इन तीन चीज़ों पर काम होता है। आज के इस वीडियो में हम टीचर्स को किस तरह से इम्पोर्ट किया जाता है या Detached किया जाता है वो देखेंगे। यहाँ टीचर मॉड्यूल नज़र आ रहा है, लॉगिन बटन पर क्लिक कर लेंगे। अपने स्कूल का यु-डाइस कोड और पासवर्ड डालने के बाद आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन होने के बाद आपको एक नई विंडो नज़र आएंगी जहां लिखा हुआ होगा click here to open teacher DCF to fill the data. इस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो जाएंगी जहां आपके सामने ये ऑप्शन नज़र आएंगे जहां लिखा रहेगा टीचर समरी रिपोर्ट, जिसमें import teacher, teacher drop box, list of inactive और deleted teachers, duplicate teachers and refresh. अब इसके बाद हम ये देखेंगे स्कूल से टीचर का अगर ट्रांसफ़र हो जाता है तो उसको किस तरह से स्कूल से हम Detached करते हैं, जहां आपको total teaching staff in position A plus B ये नजर आएगा। यहाँ पर आपको क्वांटिटी नजर आएंगी टोटल और इनकम्प्लीट। आप यहाँ पर नंबर पे क्लिक कर लेंगे, यहाँ आपको टीचर्स की लिस्ट नजर आ जाएंगी। लिस्ट नजर आने के बाद टीचर्स की डिटेल नजर आ जाएंगी। उसके सामने आपको यहाँ नजर आ रहा है व्यू और लेफ्ट। लेफ्ट इस बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने टीचर्स की डिटेल नजर आ जाएंगी और यहाँ पर नीचे मैसेज आएगा कि are you sure to send the particular teacher to drop box. यहाँ चार ऑप्शन दिखाई देंगे आपको, due to retirement, transfer, shifted to another school, due to job left, due to death. अब यहाँ पर हमें क्या करना है कि जो सेकंड वाला ऑप्शन है या अगर कोई टीचर रिटायर हो जाता है या किसी और वजह से वो टीचर स्कूल छोड़ देता है तो हम वो रीजंस यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इन टीचर का ट्रांसफ़र दूसरे स्कूल में हो गया इसलिए हम से-, अ, फोर्थ वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ रिमार्क भी आपको लिखना है और last date in service school ये भी आप लिख लेंगे और जो लाल वाला बटन है लेफ्ट स्कूल इस बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको एक कंफर्मेशन पेज नजर आएगा जहां लिखा हुआ होगा are you sure to send the particular teacher to drop box. इसे कंफर्म करने के बाद ये टीचर ड्रॉप बॉक्स में चला जाएगा। अब हम ये देखेंगे कि किस तरह से टीचर को इम्पोर्ट किया जाता है। जैसा हमने पहले बताया था स्कूल डैशबोर्ड में ये ऑप्शन दिखाई देते हैं तो हम इम्पोर्ट टीचर इस बटन पर क्लिक करेंगे।
क्लिक हो जाने के बाद इस बात का ख्याल रखिए कि जब हमें टीचर इंपोर्ट करना है तो उसके लिए हमें टीचर का नेशनल कोड की ज़रूरत होगी। अब टीचर का नेशनल कोड किस तरह से मालूम करेंगे, तो उसके लिए दो तरीक़े हैं। या तो आप लॉगिन करने के बाद टीचर का जब डिटेल ओपन करते हैं वहाँ पर नेशनल कोड नज़र आएगा। अगर हमें किसी वजह से टीचर का नेशनल कोड नहीं पता है तो आप यहाँ पर गेट नेशनल कोड इस बटन पर क्लिक करेंगे। टीचर का आधार कार्ड यहाँ टाइप कर लेंगे, उसके बाद उसकी डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पर टाइप कर लेंगे और सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए टीचर का नेशनल कोड हमें अवेलेबल हो जाएगा। आप इसको कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद यहाँ पर नेशनल कोड आप टीचर का टाइप कर लेंगे और टीचर की डेट ऑफ बर्थ भी हमें टाइप करना होगी। टीचर की डेट ऑफ बर्थ टाइप करने के बाद हम गो बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए टीचर की डिटेल आ जाएंगी हमें, जहाँ पर उसका नेशनल कोड, टीचर का नाम, डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ ज्वाइनिंग नज़र आएंगी। और इसी की त-, इसी के साथ नीचे एक मैसेज भी हमें नज़र आ रहा है कि you can not import this teacher, teacher assigned with national code already active in school, यानी कि इस टीचर को ड्रॉप बॉक्स में नहीं डाला गया था। तो इस बात का ख्याल रखना है हमें कि जब भी हम टीचर को इम्पोर्ट करेंगे तो टीचर को ड्रॉप बॉक्स में डाला हुआ होना ज़रूरी है। अब हम यहाँ ट्रांसफ़र टीचर का नेशनल कोड टाइप कर लेंगे। नेशनल कोड टाइप करने के बाद टीचर की डेट ऑफ बर्थ भी टाइप कर लेंगे और गो बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ टीचर की डिटेल आ जाएंगी और नीचे रिमार्क में हम लिख लेंगे और date of joining in present school ये टाइप कर लेंगे, नेचर ऑफ अपॉइंटमेंट रेगुलर और इम्पोर्ट बटन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स नज़र आएगा, do you want to restore teacher, और रिस्टोर टीचर पर हम क्लिक कर लेंगे। जैसे ही हम रिस्टोर टीचर पर क्लिक करेंगे, ये टीचर अभी जिस स्कूल में काम कर रहा है उस स्कूल में इंपोर्ट हो जाएगा। इस तरह का ये बहुत ही आसान प्रोसेस है। इस प्रोसेस का इस्तेमाल करते हुए हम जिन टीचर का ट्रांसफ़र हुआ है उन टीचर को अटैच कर सकते हैं। इसी तरह के इंफॉर्मेशनल वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल से बने रहिए। Thank you.